हे गाईज दिस इस सार्थक फ्रमोडेक्स आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग करने वाले सबसे सस्ता एडिटिंग PC बिल्ड नए नए पार्ट्स का यूज करते हो इस समय आप जो एडिटिंग PC बिल्ड सबसे सस्ता बना सकते हो वो है यार 40,000 रुपीज का 40,000 रुपे का आप मिनिममम एक अच्छे खासी लेवल की अगर आपको वीडियो एडिटिंग करनी है न प्रोफेशनल ही अगर आपको करनी है तो यार आपको 40,000 रुपीज का PC बिल्ड करना ही पड़ेगा तो यह मेरे साब से सबसे सस्ता PC बिल्ड है अगर आपको एडिटिंग करनी है त तो इस वीडियो के अंदर हम इसी PC बिल्ड के बारे में बात करेंगे तो चले उस तो फटा पच्छे इस वीडियो कब हम शुरू करते हैं तो यह आपको जो प्रोसेसर के ऊपर थोड़ा अच्छा ध्यान देना पड़ता है भरी आ अप ग्राफिक्स कडड थोड़ा वीकल लगा लो लेकिन जो आपका मेन लोट पढ़ता है वो पढ़ता है आपके CPU के उपपर यानि आपके प्रोसेसर के उपपर तो आपका प्रोसेसर एक minimum 6 कोर्स का तो यार होना ही चाहिए अगर आप 2020 के अंदर एक editing PC build बना रहे हो ना तो यार 6 कोर का प्रोसेसर तो जरूर होना चाहिए मैं प्रोफेशनल एडिटिंग की बात कर रहा हूँ अगर आपको मतलब थोड़े बहुत इफेक्ट से लगाने है और अगर आपको डिसेंट सी editing करने है तो 6 कोर 12 थ्रेट का प्रोसेसर आपके पास होना चाहिए अगर इससे कम अगर आप 4 कोर के प्रोसेसर के उपर PC बिल्ड कर लोगे ना editing करने के लिए 3D workload करने के लिए या फिर animation जैसा काम करने के लिए और यह मैं सिर्फ editing के लिए नहीं बता रहा हूँ अगर आपको कोई भी ऐसा professional kind of work करना है तो उन चीज़ों के लिए आपके बास 6 कोर का अगर आप एडिटिंग करोगे मैं 4 कोर का प्रोसेसर लगा रहा है मैं अपने PC के अंदर इसके उपर वीडियो डेट करता हूँ थोड़ा सा भी अगर एक मैंने 40,000 रुपीज के अंदर हम कौन से best of the best components को यूज करके एक editing PC build बना सकते हैं तो बात करते हैं मारे सभी components के बारे में तो बात करते हैं सबसे पहले हम लोग हमारे processor के बारे में तो आपको इसके अंदर यूज करना है और AMD के तरफ से Ryzen 5 1600 जो की AMD के Ryzen की false generation के उपर based है यानि यह 40 nanometer के technology के उपर बनाया गया जो की AMD का Zen architecture है 3.2 GHz की इसकी base clock है 3.6 GHz के उपर यह turbo करता है और overall बता तो इसके अंदर हमें 6 cores and 12 threads देखने को मिल जाते हैं तो यह processor यार काफी अच्छा processor है price बताऊँगा ना तो भाई आप मतलब shocked हो जाओगे कि यार इतनी सी price के उपर हमें इतना अच्छा processor देखने को मिल रहा है यह processor आप लोगों को मात्र 8,000 रुपीस से लेके 8,500 रुपीस का easily मिल जाएगा एक time था यह बीच में थोड़ा महेंगा सा मिल रहा था लवक 10,000 और सस्ता हो चुगा है मतलब 10 के उपर भी महेंगा नहीं था वैसे बटी अब और सस्ता हो चुगा है 8,500 रुपे में processor आप लोगों को मिल जाएगा तो बहुत अच्छी value यह समय हमें offer कर देता है अगर आपको editing करनी है 3D animation करनी है और किसी भी तरीके का है और productivity वाला काम करनी है overall हर एक काम के लिए processor beast है ठीक है अगर आप 4K वागेरा पर चले जाओगे कि मतलब बिल्कुली ultimate 4K में edit करनी है भाई तो थोड़ा दिक्कत दे सकता है बट अगर आपको 1080p के उपर 60fps की footage अगर आपको edit करनी है कोई भी अगर आपको normal autocad चलाना है या कोई भी 3D animation वाला काम करना है हर एक काम को यह अराम से जेल सकता है तो काफी अच्छा processor है यह तो वीडियो में आगे पढ़ने से पहले ही मैं आप लोगो बता देता हूँ कि भाई इस वीडियो के अंदर जितने भी components इस PC build के लिए मैं आप लोगो suggest करूँ है सभी की links मिल जाएगी आप लोगो description के अंदर तो वहाँ से जाके आप इनको buyer कर सकते हो Amazon की link होगी काफी trusted website है तो अराम से आप इनको buyer कर सकते हो और अपना PC build कर सकते हो बात करूँ अगर मैं RAM के बारे में तो RAM इसके अंदर आपको use करना है Corsair Vengeance LPX 8GB RAM की 2 sticks चोगी 3000 MHz की उपर clocked है यह RAM यहर इतनी अच्छी RAM है अगर आप इनको overclock करना चाहते है बहुत RAM से 3400 MHz तक overclock हो जाती है प्राइज इस समय RAM की काफी अच्छी चल रही है काफी attractive चल रही है 5000 रुपीस के अंदर आप लोगो total 2 sticks मिल जाएगी 8GB RAM की तो आपको 16GB RAM इस PC Build के अंदर जरूर लगानी है आठ से काम नहीं चलेगा अगर आपको editing वगयरा करनी होती है productivity वाला काम करना होता है न तो आपको minimum 16GB RAM तो जरूर लगानी चाहिए जब मैं video edit करता हूँ आपने PC के उपर तो मेरी कम से कम 10GB RAM उस समय यूज हो रही होती है तो समझ सकते हैं 16GB RAM हमें जरूर लगानी है PC Build के अंदर बात करूँ मैं motherboard के बारे में तो motherboard आपको इसके अंदर यूज करना है MSI की तरफ से B450 Pro VDH Max motherboard यह motherboard आप लोगो 6500 रुपीज का देखने को मिल जाता है MSI जैसे ब्रैंड की तरफ से आता है और क्योंकि आपका processor यार unlocked processor है तो आप इसको थोड़ा बहुत overclock करना चाहूँ तो आप इस motherboard का आपका budget थोड़ा सा उपर जा सकता है बट स्टिल अगर आपको 40,000 रुपे के अंदर रहते पीसी बिल्ड करना है तो आप इस motherboard के साथ जा सकते हो काफी अच्छा motherboard है यह अब बात करते हैं हम लोग graphics card के बारे में तो आप इसके अंदर यूज कर सकते हो AMD की तरफ से RX 570 लेकिन इस समय फिलहाल AMD का जो RX 580 का 4GB वाला variant है वो 11,600 रुपे का इस समय Amazon के उपर sell हो रहा है मुझे नहीं पता भाई यह कब तक भीकेगा बट यह जो price के उपर मिल रहा है ना इस समय बहुत कमाल की समय यह value हमें offer कर रहा है तो पहले मैं आप लोगो दोनों ही graphics card की link दे दूँगा description के अंदर आपको RX 570 की भी दे दूँगा आपको RX 580 की भी दे दूँगा अगर वो available होगा ना RX 580 का 4GB वाला variant तो आप उसको buy करना अगर वो available नहीं है तब आप RX 570 के साथ जा सकते हो बट RX 570 भी कोई दिक्कत नहीं है ये भी आपको अच्छे edit करा देगा बट अगर आपको सेम price के उपर अच्छा graphics card मिल रहा है तो भाई क्यों ना ले तो आप RX 570 के 4GB वाले variant के साथ जा सकते हो कोई दिक्कत नहीं है बड़े या graphics card है अब बात करते हैं हम लोग हमारी storage के बारे में तो आपको इसके अंदर use करना है SSD और hard drive का combo SSD आप ले सकते हो western digital की तरफ से green जो कि 240 GB की SSD और hard drive आपको इसके अंदर लेनी है 1TW western digital की blue अब ये जो SSD है ये आप लोगो मिल जाएगी 2300 रूपीस की hard drive आपको मिल जाएगी 2600 रूपीस की तो maximum to maximum आपको 5000 रूपीस के अंदर storage का काम हो जाएगा और ये जो पूरा PC build है इसके लिए 450 Watt की जो power supply है ये more than enough रहेगी तो आप ले सकते हो Corsair की तरफ से VS 450 जो की काफी अच्छी power supply है और ये आप लोगों को लबग 2200 रूपीस की देखने को मिल जाती है बात करूँ मैं cabinet की बार में तो cabinet को आपको इसके अंदर लेनी है लग बाग ये आप लोगो 2600 रूपीस की देखने को मिल जाती है तो ओवराल इस प्राइस की उपर ये cabinet बहुत जाद अच्छी है और जितनी भी components मैंने आप लोगो इस वीडियो के अंदर suggest करें सभी की links मिल जाएगी आप लोगो description के अंदर तो वहाँ से जाके आप इनको buy or कर सकते हूँ तो बस जोस्तो आई होप ये वीडियो आपको काफी जाद है अच्छी लगे होगी तो मैं मिलूँगा आप लोगों से एक और नएफ वीडियो के अंदर तब तक के लिए आर थैंक्स और वाचेंग